नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, H P L T TET, L T commission, P G T Hindi जो स्कूल लेक्चरर न्यू है उसके रिगार्डिंग हम ये जो अपनी प्रश्न सीरीज़ है इसको शुरू कर रहे हैं। हालांकि इससे पहले हमने पिछले कल एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने अपने जितने भी सब्सक्राइबर हैं या जितने भी हमारे व्यूवर्स हैं उनसे ये रिक्वेस्ट की थी कि वो अपना जो रिव्यू है वो हमारे साथ साझा करें कि क्या वो चाहते हैं कि इस सीरीज़ को कंटिन्यू किया जाए, क्या इस इन प्रश्नों की संख्या को बढ़ाया जाए। तो बहुत सारे लोगों ने उसमें पार्टिसिपेशन दी है और बहुत सारे लोगों ने वीडियो को देखा तो ज़रूर है, लेकिन उन्होंने उस पर अपना कोई रिएक्शन नहीं दिया है। तो जिन भी लोगों ने उसमें अपने जो रिव्यूज़ दिए हैं मैं उनका बहुत शुक्रिया अदा करता हूं कि आप लोग हम तक पहुंचते हैं और अपनी जो अपनी राय है वो हम तक रखते हैं। और ये प्रयास जो है वो आपके लिए लगातार ऐसे ही हम करते रहेंगे। हालांकि हो सकता है इसमें शुरुआती दौर में थोड़ी सी कम आपको इसमें प्रश्न दिखें, लेकिन धीरे-धीरे हम इसकी संख्या को है लगातार बढ़ाते जाएंगे। और ये जो लेक्चर है देखिए, ये न सिर्फ एल टी टेट के लिए बल्कि जो भी हिंदी से रिलेटेड एग्ज़ाम आते हैं इसमें सामान्य हिंदी के प्रश्न भी रखे गए हैं और इसमें आपके जो लिटरेचर का प्रश्न हो गया, भाषा से रिलेटेड प्रश्न हो गए, ये सारे इसमें रखे गए हैं ताकि हमें किसी भी प्रकार की जो असुविधा ना रहे। और आगामी परीक्षाएं जो भी आपकी, चाहे वो एल टी टेट होगा, LT Commission होगा या फिर आपका पीजीटी कमीशन होगा, उन सब में जिस तरीके के प्रश्न रहते हैं तो वो सारी चीज़ें इसमें रखी गई हैं। तो इसमें देखिए आज हम लगभग, पिछले कल हमने पंद्रह प्रश्न लाए थे, आज हमने पच्चीस रखे हैं और इस तरीके से आप देखेंगे कि समय समय पर ये थोड़ी सी इसमें संख्या बढ़ती रहेगी। तो आज हम जानेंगे कि किस तरीके के जो पच्चीस क्वेश्चन हैं जो यहाँ पर रखे गए हैं और कैसे कैसे प्रश्नों को इसमें हमें रखे जाने की ज़रूरत है, ये आप हमें बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में जाकर, क्योंकि आपके सुझावों से ही ये जो सीरीज़ है वो हम शुरू कर रहे हैं। आपको क्या लगता है कि इसमें एक्सप्लेनेशन सही हो रही है या फिर इसमें कुछ और ज़्यादा सुधार करने की कोशिश है, तो वो भी आप हमें अपना जो रिव्यू है वो दे सकते हैं इस वीडियो के अंत में भी, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी। तो मैं चाहूँगा कि अधिक से अधिक लोग जो है इस वीडियो पे अपना कमेंट करें कि क्या प्रश्नों को सही तरीके से रखा जा रहा है, क्या प्रश्नों का स्तर थोड़ा और मुश्किल होना चाहिए, क्या एल टी, पीजीटी और टेट में इससे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, टफ क्वेश्चन आते हैं या फिर इसी नेचर के रहते हैं, तो ये आप मुझे बता सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमारा आज का पहला प्रश्न देखिए, हिंदी को ऊंची से ऊंची शिक्षा का माध्यम होना चाहिए, यह कथन किसका है? हम देखते हैं कि हिंदी भाषा से रिलेटेड जो ये कथन है ये बहुत सारे पेपर में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने विकल्प हैं महात्मा गांधी, अंबेडकर, रविंद्रनाथ टैगोर और जवाहरलाल नेहरू। तो देखिए इसका जो सही आंसर था ये था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो शिक्षा की बात उन्होंने ही की थी और इसके साथ ही साथ महात्मा गांधी ने भी क्या बोला, इन्होंने भी हिंदी भाषा को लेकर के बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें कही हैं। ये कहते हैं हिंदी को हम राष्ट्रभाषा मानते हैं, जबकि टैगोर ने कहा कि हिंदी भाषा को राष्ट्रभाषा के रूप में ग्रहण करना चाहिए। नेहरू जी कहते हैं भारत को एक सूत्र में बांधने के लिए हिंदी को ही राष्ट्रभाषा होना चाहिए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है। जितने भी महान जो लोग रहे हैं, उन्होंने हिंदी के बारे में जो चीज़ें कही हैं वो इंपॉर्टेंट प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है देखिए, संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भाषाओं में एकमात्र बोली कौन सी है? तो ये प्रश्न देखिए 22 भाषाओं से रिलेटेड जरूर पूछा जाता है कि आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं और उनमें एक ऐसी ही बोली है जिसको आधिकारिक भाषा के तौर में रखा गया है, वो है मैथिली। तो मैथिली हम सब लोग जानते हैं, देखिए इसका उद्भव मागधी के मध्यवर्ती रूप से हुआ। यह मिथिला की बोली मानी जाती है और इसकी उपबोलियां छह रही हैं। चारों दिशाओं से आपने याद रख लेना है, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिणी मैथिली। इसके साथ साथ छिका छिकी व जोहला दो अन्य बोलियां हैं इसकी, ये भी आपको याद रख लेनी है। इसके जो प्रमुख कवि रहे देखिए विद्यापति एंड नागार्जुन। नागार्जुन को वैसे वो हिंदी के लेखक भी रहे हैं, लेकिन उन्होंने साहित्य अकादमी पुरस्कार लिया अपना मैथिली रचना में। वो कौन सी थी ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर हिंदी से रिलेटेड ही रखा गया है, हिंदी का प्रहरी किसे कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर आपके सामने विकल्प आपको दिए गए हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए ये होगा पुरुषोत्तम दास टंडन। और पुरुषोत्तम दास टंडन ने हिंदी साहित्य परिषद ये उन्नीस सौ सैंतालीस से पचास के बीच में इसने बनाई थी एंड यहीं से इसको माना जाता है हिंदी का प्रहरी। इसके अलावा कामता प्रसाद गुरु रहे जिन्होंने हिंदी व्याकरण लिखा और इसलिए इसी के चलते इन्हें हिंदी का पाणिनि माना जाता है, क्योंकि इन्होंने हिंदी का श्रेष्ठ व्याकरण लिखा था। बात करें अगर हम हेमचंद्र की तो इन्होंने प्राकृत व्याकरण लिखा था जो सबसे विशिष्ट व्याकरण माना जाता है प्राकृत का, इसके चलते इन्हें प्राकृत का पाणिनि कहा गया है। हालांकि इसकी एक रचना थी शब्दानुशासन, उसको भी आपने याद रख लेना है, वो भी इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखिए जो पारिभाषिक शब्द हैं वहां से रखा गया है कि रिजम्पशन का जो शुद्ध हिंदी रूपांतरण क्या है। आप देखते हैं कि इस तरीके के प्रश्न जो आपको जरूर पूछे जाते हैं एलटी टेट में भी और आपका LT Commission में तो खैर बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो इसका जो सही आंसर था देखिए ये था आपका जो प्रत्यादान है, रिजम्पशन। जबकि जो प्रत्यावलोकन होता है वो होता है रिव्यू एंड प्रस्तुतिकरण का मतलब होता है प्रेजेंटेशन, जबकि हमारा जो प्रतिवेदन होता है उसको हम अंग्रेजी में कहते हैं रिपोर्ट। तो ये आपको बिल्कुल ऐसे ही याद रख लेने हैं देखना, जो भी आपके इस तरीके के शब्द हैं पारिभाषिक, इनमें कोई भी फेरबदल नहीं होगा, ये ऐसे ही रहेंगे। अगला जो है ऐसा ही प्रश्न रखा गया है देखिए, लाइसेंस का अर्थ क्या है। मतलब इसमें देखेंगे आपकी आपके डेली बेसिस के आपके जो विज्ञान है, वाणिज्य है, विधि है, उससे रिलेटेड प्रश्न आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर लाइसेंस का जो अर्थ होता है देखिए ये होता है अनुज्ञा पत्र। अनुज्ञा पत्र, पासपोर्ट हो गया आपका पारपत्र, मेमोरेंडम स्मृति पत्र और जो आपका रिमाइंडर होता है स्मारण पत्र या अनुस्मारक, तो ये दोनों ही कहा जाता है रिमाइंडर को ही। ये चीज़ भी आपने याद रख लेनी है और ऐसे प्रश्न आपको दिखेंगे देखना एग्जाम में डेफिनेटली, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है आज का कि आपको जो शुद्ध वर्तनी है, जो स्पेलिंग्स है, उसका भी ध्यान रख लेना है कि हिंदी में शुद्ध शब्द कैसे लिखे जाते हैं, कौन सा शब्द। तो यहाँ पर पारिभाषिक शब्द लिखा है तो विकल्प नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए पारिभाषिक इस तरीके से लिखा जाता है। बहुत सारे शब्द हैं देखना, जैसे आपका सन्यासी हो गया, श्रीमती हो गया, आपका नूपुर हो गया, इन शब्दों को कैसे लिखा जाता है ये कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। कवित्री हो गया।
ठीक है, तो इनको आप याद रख सकते हैं। हमारा आज का जो नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, ये है चमुनाथ किसका पर्याय है। चमुनाथ देखिए चारावाहा है, नौकर है, धोबी है या फिर सेनापति है। तो इसका जो सही आंसर है वो है सेनापति। तो सेनापति का पर्याय क्या माना जाता है? चमुनाथ माना जाता है। इसके अलावा जो धोबी हो गया, जो बाकी चरवाहा हो गया, उसके जो पर्यायवाची हैं वो क्या क्या हैं वो भी आपने देखने हैं, लेकिन ये तो कहीं से भी पूछे जा सकते हैं, तो आप, आप पर्यायवाची भी याद रखिए। नेक्स्ट है देखिए उच्चारण स्थान को लेकर के प्रश्न अगला कि व का जो उच्चारण स्थान है वो क्या है। बहुत ही आसान प्रश्न होना चाहिए ये, जिस भी एग्जाम की आप तैयारियां कर रहे हैं, तो ये है दंतोष्ठ। आप देखते हैं आपके जो कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ, नासिक्य, कंठोष्ठ, कंठ, तालु, दंतोष्ठ, ये सारे हमारे क्या हैं, उच्चारण स्थान हैं। यहाँ पर कंठ में देखिए क वर्ग के जितने भी वर्ण आते हैं वो कंठ में आते हैं। इसके साथ साथ अ, आ, अ और ह ये आ जाएंगे। तालु में ई, ई, च वर्ग के वर्ण और य और श ये हो जाएगा। मूर्धा में री, ट वर्ग के वर्ण और जो आपका र रस्सी वाला और षटकोण वाला श आ जाता है। दंत में जो है ल वर्ण होगा और त वर्ग के वर्ण हो जाएंगे और स स्लेट वाला हो जाएगा इसमें दंत में। ओष्ठ में उ, उ और प वर्ग के वर्ण हो जाएंगे। नासिक्य में प्रत्येक वर्ग का अंतिम जो वर्ण आता है, जो पंचम वर्ण होता है, वो नासिक्य होता है। बल्कि कुछ एक्स्ट्रा है देखिए यहाँ पर जो दो जगह से हमारे उच्चारित होते हैं, कंठ से भी, ओष्ठ से भी, कंठ तालु से मिलकर और फिर दांतों और ओष्ठों को लेकर के। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमारा व था वो है दंतोष्ठ्य, ए आई है कंठ तालव्य और उ और औ जो आते हैं ये आते हैं हमारे कंठोष्ठ्य में। तो सारे के सारे उच्चारण स्थान आपके यहीं से क्लियर हो जाएंगे। अगला प्रश्न है देखिए, संन्यास में उपसर्ग कौन सा है। देखिए संन्यास इस तरीके से लिखा जाता है, ये वर्तनी आपको याद रख लेनी है, बहुत सारे लोग जो है इसको गलत कर जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए संन्यास में जो उपसर्ग है वो है सम। सम उपसर्ग से जो बने शब्द होते हैं उनमें जैसे संपूर्ण हो गया, सम्मुख हो गया, संरक्षण हो गया, समकक्ष हो गया, संग्राम, समकोण इत्यादि इत्यादि। तो ये हमारे सम उपसर्ग से बने हुए शब्द हैं। और भी अगर हैं तो वो भी आपको एक बार जरूर देखने हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है उपसर्ग वाला जो ये टॉपिक है। अगला प्रश्न है देखिए, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आपने रखना है कि मछली की तरह नेत्रों वाली, उसको क्या कहा जाता है। तो देखिए इसका जो सही आंसर होता है वो क्या होता है, वो होता है मीनाक्षी। मीन और अक्षी, अक्षी होता है आंख, मीन हुआ मछली की तरह आंख वाली। ठीक है, नेक्स्ट आता है यहाँ पर मत्स्यगंधा। कुछ लोग जो है इसको मत्स्य कहते हैं, तो मत्स्यगंधा होता है मछली की तरह गंध वाली, मृगलोचना मतलब हिरण के समान सुंदर आंखों वाली, जबकि मत्स्यायन होता है एक प्रकार का योग का आसन, ये भी याद रखना है। आज का अगला प्रश्न है, शुक्ल ने हिंदी साहित्य को कितने सुस्पष्ट कालखंडों में विभक्त किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न। पहली चीज तो याद रख लेना है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने हिंदी साहित्य इतिहास में 900 वर्षों का इतिहास रखा था और उसको इसने चार खंडों में विभक्त किया है, ये हम सब लोग जानते हैं। और उसने विक्रमी संवत में इसको बांटा है। सबसे पहले वीरगाथा काल इसने नाम दिया था, देखना आदिकाल को, ये आपको याद रख लेना है। भक्ति काल को भक्ति काल इसी ने ही सबसे पहले कहा था। रीति काल को इसने सुझाव सुझाया था नाम कि इसको श्रृंगार काल नाम भी दे सकते हैं, लेकिन इसने बोला कि ये भक्तिकालीन दिए की लौ का कज्जल है, ठीक है, गद्यकाल को गद्यकाल नाम इसी ने दिया, जबकि वीर गाथा काल को इसने नाम क्या दिया, अनिर्दिष्ट लोक प्रवृत्ति का युग। ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर हिंदी भाषा का उद्भव और विकास। ये जो साहित्य इतिहास की पुस्तक है देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है ये, इसको आपने याद रख लेना है। इसका जो सही आंसर है वो है उदय नारायण तिवारी। जबकि आप देखते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी ने भी लिखा था कुछ इस तरीके से ही। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा हिंदी साहित्य उद्भव और विकास, जबकि उदय नारायण तिवारी ने क्या लिखा, हिंदी भाषा उद्भव और विकास। हिंदी भाषा का विकास श्याम सुंदर दास ने लिखा और राम नरेश त्रिपाठी ने कविता कौमुदी लिखा था। ये भी आपको याद रखने हैं जो इनके मुख्य मुख्य ग्रंथ रहे। नेक्स्ट आता है यहाँ पर शुक्ल ने प्राकृताभास हिंदी किसे कहा है। बहुत ही जरूरी प्रश्न है देखना ये कि जो हमारी प्राकृताभास हिंदी रही वो शुक्ल ने किसे कहा था, ये अपभ्रंश को कहते हैं देखना प्राकृताभास हिंदी। इस संदर्भ में इन्होंने क्या कहा कि प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना जा सकता। तो ये चीज़ आपको याद रख लेनी है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए यहाँ पर चौदहवां, सर्वमान्य मतानुसार हिंदी का प्रथम कवि किसे माना जाता है। अब देखिए हिंदी के प्रथम कवि को लेकर के अलग-अलग विद्वानों ने अपने अलग-अलग मत रखे हैं। इनमें से जो इंपॉर्टेंट है और सर्वमान्य मत अनुसार रहे वो रहे सरहप्पा। और सरहप्पा को किसने माना था, ये माना था आपके जो राहुल सांकृत्यायन रहे और सर्वमान्य मत भी यही रहा। बाकी यहाँ पर पूरी की पूरी लिस्ट रखी गई है, आप वीडियो को पॉज करके भी इसको देख सकते हैं कि किसने जो है ये आ, किसको पहला कवि माना था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हमारा आज का जो प्रश्न है देखिए ये है, इनमें से किस रचना की भाषा संक्रांतिकालीन भाषा मानी जाती है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो हमारी आदिकालीन रचनाएं रही हैं उन सबको यहाँ पर रखा गया है। संक्रांतिकालीन भाषा होता है जहाँ पर एक युग खत्म दूसरी चीज़ कोई शुरू हो रही हो, उसको हम संक्रांतिकाल कहते हैं। तो यहाँ पर संदेश रासक थी, यह संक्रांतिकालीन भाषा। इसके रचयिता अब्दुल रहमान रहे और डॉक्टर नगेंद्र ने इसको क्या कहा, ये कहते हैं कि संदेश रासक ने हिंदी साहित्य के लिए स्थायी प्रेरणा का काम किया, जबकि विश्वनाथ त्रिपाठी के अनुसार इसकी भाषा क्या रही, संक्रांतिकालीन भाषा रही है। ये विश्वनाथ त्रिपाठी ने हिंदी साहित्य का सरल इतिहास में कहा था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना ये वाला जो आपका रास, संदेश रासक वाला प्रश्न आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट है, लुईपा के पंचविडाल में शामिल नहीं है। देखिए एक तरफ सिद्धों ने अपने पंच मकार दिए, दूसरी तरफ लुईपा ने अपने पांच विकार अलग से दिए। तो इनमें से जो इंपॉर्टेंट है वो था मांस, इसको इसने स्थान नहीं दिया था। इसने एक पंक्ति कही है देखिए लुईपा ने, का तरुवर पंच विडाल चंचल चिए पैठो काल। इसमें इसने आलस्य, हिंसा, काम, मोह और चिकित्सा, इनको माना कि ये पांच विडाल हैं या पांच विकार हैं। लेकिन यहाँ पर देखिए इसने जो आपका मांस था उसको नहीं रखा। जो मांस आता है वो कहाँ पर आता है, वो आता है हमारे सिद्धों ने जो अलग से दिए थे पांच मकार, इसमें मांस, मछली, मुद्रा, मैथुन और मद्य, ये हैं सिद्धों में आने वाले जो पंच मकार हैं। इनको भी आपने याद रख लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारा सिद्ध साहित्य। और सबसे पहले गेय पदों की शुरुआत जो है वो सिद्धों से ही मानी जाती है और हिंदी की जो प्रारंभिक रूप है वो भी हमें इनमें ही देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किसका मूल नाम विष्णु शर्मा है? तो ये नाथ साहित्य से ही प्रश्न रखा गया है, देखना यहाँ पर अगला प्रश्न। तो विष्णु शर्मा जो नाम था ये था मत्स्येंद्रनाथ का। मत्स्येंद्रनाथ के अन्य नाम थे मच्छंद्रनाथ, मीननाथ, चौथे बोधिसत्व अवलोकितेश्वर। इनको माना जाता है कि ये गोरखनाथ के गुरु रहे हैं। एंड साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि इनकी एक रचना रही काल ज्ञान निर्णय, जिसका संपादन किया था प्रबोध चंद्र बागची ने। मूल रूप से इसकी भाषा थी संस्कृत। और ये जो मत्स्येंद्रनाथ रहे, इन्होंने मैनांकिनी से क्या किया, विवाह किया और गृहस्थ हुए ये उनके साथ रह के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, स्थूलीभद्र रास किसकी रचना है? तो रास परंपरा में सबसे ज्यादा चरित काव्य लिखा गया है और चरित काव्य किसका मिलता है ज्यादातर, जो जैन तीर्थ कर रहे हैं उनका। तो यहाँ पर स्थूलीभद्र रास के जो रचयिता रहे जिन धर्म सूरी। इसके अलावा सुमति गणी ने लिखी नेमिनाथ रास, आस्कु कवि ने लिखा चंदनवाला रास और जीवदया रास, जो इंदु की रचना है योगसार और परमात्म प्रकाश। और अपभ्रंश में दोहा काव्य की आरंभ जो माना जाता है ये किससे माना जाता है, जो इंदु से ही माना जाता है, जिनका समय छठवीं शती रहा। लेकिन कुछ विद्वान क्या मानते हैं, वो स्वयंभू से भी मानते हैं कि इसकी शुरुआत हुई थी। अगला प्रश्न है देखिए, पृथ्वीराज रासो किस शैली में लिखा गया है? तो पृथ्वीराज रासो बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना, यहाँ से भी प्रश्न आपको पूछे जाते हैं इसकी प्रामाणिकता अप्रामाणिकता को लेकर के, इसकी शैली को लेकर के, इसके रस को लेकर के। तो ये पिंगल शैली में लिखी गई है, जो थोड़ी सी कैसी मानी जाती है, कोमल शैली मानी जाती है। लेकिन कुछ कहते हैं कि डिंगल भी है, लेकिन सर्वमान्य मत अनुसार यहाँ पर पिंगल हो जाएगा। ठीक है, शुक्ल ने इसे पहला महाकाव्य और चंद बरदाई को हिंदी का पहला महाकवि माना था। उनहत्तर इसमें समय है जिसको सर्ग कहा जाता है, एंड अड़सठ प्रकार के इसमें छंद रखे गए थे और इसके जो रचनाकार चंद बरदाई रहे उन्हें छप्पय छंद का राजा कहा जाता है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं इसके बारे में। तो पृथ्वीराज रासो से रिलेटेड ये वाला प्रश्न था। अगला प्रश्न एक बार फिर से पृथ्वीराज रासो को ही ध्यान में रखकर रखा गया है, देखिए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न ज़्यादा बन सकते हैं। तो यहाँ पर भी बोला गया है कि इसको विशाल वीर काव्य की संज्ञा किसने दी थी? तो इसको वीर काव्य जो कहा है, देखिए विशाल वीर काव्य, ये श्याम सुंदर दास और उदय नारायण तिवारी इन दोनों ने मिलकर कहा था। जबकि डॉक्टर नगेंद्र ने इसे क्या कहा, ये कहते हैं यह एक घटना कोश मात्र रहा है। इस चीज को याद रख लेना है। इसमें वीर और श्रृंगार दोनों रसों का परिपाक हुआ है, ये चीज भी आपको याद रख लेनी है पृथ्वीराज रासो से। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भाव न होई अभाव न जानई, यह पंक्ति किसकी है? तो पंक्तियाँ देखिए आदिकालीन जितने भी यहाँ पर विकल्पों में नाम रखे हैं इन सबको आपने याद रख लेना है, क्योंकि इन्हीं की पंक्तियाँ अक्सर पूछी जाती हैं। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा इसका वो होगा लुईपा। तो लुईपा जो हमारे सिद्धों में सबसे क्या रहा, ऊँचा स्थान इनका माना जाता है, इसको भी आपने ध्यान रख लेना है। विद्यापति की मैथिली भाषा में रचित रचना कौन सी है? तो ये हम सब लोग जानते हैं, ये थी आपकी पदावली। पदावली इनकी मैथिली की रही और मैथिली के बारे में बहुत सारी चीज़ें लिखी गई है कि इसी के चलते इनको मैथिल कोकिल कहा गया और पदावली के चलते ही इन्हें अभिनव जयदेव कहा गया, क्योंकि जिस तरीके से जयदेव ने गीत गोविंद लिखी उसी श्रेणी की ये रचना रही है और इसी के चलते हिंदी कृष्ण गीत परंपरा का आरंभ जो है वो विद्यापति से ही माना जाता है।
अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से किस कवि पर हठ योग का प्रभाव पड़ा है? तो ये हम सब लोग जानते हैं, हठ योग का जो प्रभाव रहा वो किसके ऊपर रहा? नाथपंथियों के ऊपर रहा, इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? गोरखनाथ। गोरखनाथ से प्रश्न आता है इसके समय को लेकर के, वो आपने जरूर याद रखना है, यहाँ से प्रश्न बन सकता है आपको देखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनी सेज पर डरावन लागे, यहाँ पर हुआ सूनी सेज, खाली सेज है भाई, ये डरावन लागे, यह पंक्ति किसकी है? यह थी अमीर खुसरो की। और ये कंप्लीट पंक्ति क्या है, बहुत ही खूबसूरत ये पंक्ति है देखना। अगर आपको ये पूरी मालूम है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे ये पूरी भी कर सकते हैं इस पंक्ति को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अभी अंतर को त्यागे माया पंक्ति किसकी है? तो ये हमारा आज का आखिरी प्रश्न है। तो यहाँ पर एक बार फिर से पंक्ति से रिलेटेड ही प्रश्न रखा गया है। देखिए ये भी गोरखनाथ की ही महत्वपूर्ण पंक्ति है, तो इस पंक्ति को भी आपने याद रख लेना है। तो ये थे हमारे आज के 25 क्वेश्चंस। आई होप कि आप सब लोगों ने इस प्रश्नोत्तरी को जरूर इंजॉय किया होगा और इससे आपने कुछ और भी ज़्यादा प्रश्न बनाने की कोशिश की होगी। तो अगर आपको ये हमारा प्रयास अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए इस तरीके का बेहतर कंटेंट यहाँ पर मिलता रहता है। थैंक यू, जय हिंद।